किया आप अपने फॉन के नोटिफिकेसंस को कुछ इस तरह से डिस्प्ले कराना चाहते हैं जैसे मेरे फॉन पे डिस्प्ले किया हुआ है तो इस वीडियो को सुरू से लेके इंटर पूरा देखते रहिए तो नमस्का दोस्तों मैं हो भी वासमाजी और आप देख रहें कुल सा अप्लिकेसंस को इस्टोल किये हैं कि आपके फोन में इस तरह का नोटिफिकेसंस सो कर रहा है अगर आपको वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए कमेंड के अपने फ्रेंड्स और एलेडिप के साथ कीजिए और अभी तक चैनल को सबस्काइब नहीं कि तो करने के ऑपने फोन के प्ले स्टोर में आ जाईके और ञाने के बाद आपको इहां पे सर्च करना है इस सी नोटेज में आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का अप्लिकेस chances तो इस शाप्लिकेसंस को आप इंस्टॉल कर लिजिए और इंस्टॉल करने के बाद मेंद कर आपको जैसे open की जगा कुछ इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा तो पहला जो option है enable see notice इस पर click करना है इस पर click करने के बाद इसे आपको enable कर देना है फिर allow कर दीजिए allow करने के बाद यहां से back हो जाईए और back होने के बाद आपको थोड़ा सा loading होगा इनि सारे applications यहाँ पर load हो जाएगा और सभी applications पर आपको यहाँ पर tick कर देना है या फिर अगर आप चाहते हैं कि सारे applications का notifications अगर आप उस तरह से display नहीं कराना चाहते हैं साथे कुछ इस तरह से सो करने लग जाएंगे जो भी जैसे आपको देख सकते हैं मेरा आया हुआ इंस्टागराम का वाटसेप का फिर अपका मैसेंजर का गूगल का जिसका भी आपका नोटिपिकेसंस आएगा कुछ इस तरह का एक यूनिक लूक में सो करेगा यानि एक चाहते हैं तो जरूर इस एपकेसंस को यूज करें तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज का यह वीडियो आप लोगों को बहुत ही इंट्रेस्टिंग लगा होगा ऐसे वीडियो देखना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत तो आज के वीडियो में सिप इतना ही जय हींद।